नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे parallel diode problems के बारे में। अगर diode पैरेलल में लगे हों तो किस तरीके से आप उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। पिछले लेक्चर में मैंने सीरीज diode की प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया था, तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो हमें प्रॉब्लम में दिया हुआ है determine V naught, I one, I D one, I D two for the parallel diode configuration. ठीक है, तो वी नॉट यहाँ पर शो किया है, I one इस जगह पर है, I D one diode one और I D two diode two है, उसके अक्रॉस करंट है। ठीक है, दोनों ही सिलिकॉन के diode हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आपको चेक करना होता है कि ये diode हैं वो आपके फॉरवर्ड बायस में होंगे या फिर ये सीरीज बायस में होंगे। ठीक है, वो सबसे पहले आपको पता करना है। तो इसका देखिए प्लस टर्मिनल है diode के पी से कनेक्टेड है और माइनस है, ठीक है ना, वो आपका नेगेटिव से, दोनों ही सेम पोलैरिटी में आप देख सकते हैं, ये प्लस माइनस। तो ऑब्वियसली दोनों diode आपके फॉरवर्ड बायस होने वाले हैं। ठीक है, दोनों ही सिलिकॉन के diode हैं, तो सिलिकॉन के diode हैं तो उनका जो कट इन वोल्टेज है हमें मालूम है 0.7 वोल्ट होगा, तो हमने उसे 0.7 वोल्ट के बैटरी से रिप्रेजेंट कर दिया। तो सबसे पहला स्टेप आपका ये होता है कि सबसे पहले आपको देखना होता है कि diode आपका रिवर्स बायस है या फॉरवर्ड बायस है, और उसके हिसाब से आपको एक दूसरा इक्विवेलेंट सर्किट उसका बना लेना होता है। ठीक है ना, ये आपने बना लिया। अब इसे बनाने के बाद आपको सिंपल केवीएल लगाना है। ठीक है, because आपको I one निकालना है, तो I one निकालना है तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें एक, इसमें आप एक कंप्लीट, ये आपका क्लोज लूप हो गया, इसमें आपने केवीएल लगा दिया। ठीक है ना, तो केवीएल आपने इसमें लगाया। तो अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर we not, we not जो है, we not हमने सबसे पहले कैलकुलेट कर लिया है। तो we not क्या है, we not actually ये जो diode है इनके अक्रॉस वोल्टेज है, ये diode है। तो आप देख रहे हैं ये पैरेलली यहाँ पर है, तो आप सिंपल इस बैटरी का ही वोल्टेज नाप रहे हैं एक तरीके से देखा जाए तो। ठीक है, तो we not क्या आ गया, जो ये वोल्टेज आपका है 0.7 वोल्ट। तो सबसे पहले हमने जो निकाल लिया वो निकाल लिया we not. ठीक है, we not आ गया आपका 0.7 वोल्ट। ठीक है, उसके बाद अब आपने केवीएल लगाया, तो केवीएल आपने लगाया तो माइनस टेन, ठीक है, माइनस टेन, और फिर इधर आगे चलेंगे आप 0.33 I one, ठीक है, प्लस 0.7, ठीक है, तो I one यहाँ से जो आ जाएगा वो आपका 28.18 मिली एम्पियर आ गया। ठीक है, ये मिली आपको समझ में आता है ना, मिली कैसे आता है, टेन टू माइनस थ्री है, मतलब यहाँ पर आपका आ रहा होगा पॉइंट जीरो टू एट ऐसे करके, तो उसे हमने 28.18 लिख दिया है। ठीक है ना, उस हिसाब से।
अब देखिए ये I D one I D two कैसे निकलेंगे। आपने जो ये I one current निकाला है और ये दोनों ब्रांच हैं वो सेम है, आप देख रहे हैं सेम ब्रांच है, एक diode यहाँ लगा है, बाकी कुछ नहीं लगा हुआ है, यहाँ पर diode लगा हुआ है और बाकी कुछ नहीं लगा हुआ है। तो इस केस में यहाँ पर रजिस्टर्स लगे नहीं हुए, अगर रजिस्टर्स लगे होते तो आप वहाँ पर करंट डिवीजन लगा सकते थे आसानी से, ठीक है ना। ऐसा कुछ नहीं लगा हुआ है तो सेम ब्रांचेज हैं, इस वजह से ये जो करंट है ये दोनों ब्रांचेज में इक्वली डिवाइड हो जाएगा, ठीक है ना, इक्वली डिवाइड हो जाएगा। तो सिंपल आपने कहा I D one is equal to I D two is equal to I one by two, तो आई वन बाई टू कर दिया आपने, तो ये जो करंट आ रहा है ये दोनों diode के अक्रॉस होगा, ठीक है, समझ में आ गया, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। सेकंड प्रॉब्लम देखिए, इसमें देखिए इस तरीके से diode है वो कनेक्टेड है, ठीक है। आपको करंट आई पता करना है, ये नेटवर्क ऐसे बनाया हुआ है, इस आई को आपको पता करना है, ठीक। तो सबसे पहले आपको ये बैटरीज हैं इन्हें कनेक्ट कर लेना होता है, और अगेन आपको ये चेक करना है, जब बैटरी आप सही तरीके से कनेक्ट कर लेते हैं तो आपको फिर समझ में आता है कि ये फॉरवर्ड बायस होने वाला है, रिवर्स बायस, ठीक है। तो जब ये प्लस ट्वेंटी है, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो बैटरी लगने वाली है उसका पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर होगा और नेगेटिव टर्मिनल ग्राउंड की तरफ होगा, ठीक है ना, ये ग्राउंड की तरफ होगा। सिमिलरली इसमें होने वाला है, क्योंकि ये पॉजिटिव बैटरी है तो पॉजिटिव ऊपर, नीचे ग्राउंड की तरफ नेगेटिव वाला, ठीक है। अब आप देख सकते हैं ये वाला जो है इसका P, ठीक है ना, पॉजिटिव से कनेक्टेड है, और इसका ये नेगेटिव, ये N है बेसिकली, ठीक है ना, ये N होगा, ये P है, P side है, N side, जो N side है, ठीक है ना, N side है वो पॉजिटिव से, तो यहाँ से साफ समझ में आ रहा है कि ये वाला जो diode D2 है वो आपका रिवर्स बायस होगा और D1 है वो आपका फॉरवर्ड बायस होगा। तो रिवर्स बायस होगा तो ये ओपन सर्किट हो गया और ये फॉरवर्ड बायस होगा, सिलिकॉन का है इस वजह से 0.7 वोल्ट से दिखा दिया। अगर ये मेंशन नहीं होता सिलिकॉन का है तो आप उसे फिर आइडियल मानते हैं और यहाँ पर कोई बैटरी नहीं लगाते, आप सिंपल इसे शॉर्ट कर देते, ठीक है ना, कोई बैटरी नहीं लगाते अगर ये आइडियल होता तो, ठीक। बट यहाँ पर ये सिलिकॉन है, प्रैक्टिकल diode है, तो आपने 0.7 वोल्ट लिखा बस। उसके बाद अब आपको क्या करना है, अब आपने इसमें केवीएल लगा दिया, ठीक है ना, केवीएल। तो ग्राउंड से ग्राउंड है तो ग्राउंड से ग्राउंड हम लगा सकते हैं बिकॉज ये ग्राउंड आपस में कनेक्टेड है एक तरीके से, तो क्लोज लूप हो गया, ठीक है। आपने यहाँ से लगाया 20 volt, then plus 2.2 I, then 0.7 volt plus 4, ठीक है। सॉल्व किया आपने, I is equal to ये आ गया, तो करंट निकाल लिया इस तरीके से, ठीक है, आसान है। उसके बाद एक और प्रॉब्लम देखिए, आपको डिटरमाइन करना है वोल्टेज, इसमें वी नॉट है ये पता करना है, ठीक है ना, इसके अंदर आपको ये पता करना है वी नॉट क्या आएगा। तो यहाँ पर ये 12 वोल्ट यहाँ पर हमने कनेक्ट किया है 12 वोल्ट, तो इस 12 को हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि यहाँ पर ये प्लस, ठीक है, और फिर माइनस और फिर ग्राउंडेड हो रहा है, तो ये प्लस है यहाँ पर, सिंपल ऐसे समझ सकते हैं। तो ये प्लस यहाँ पर हुआ तो ये प्लस इधर प्लस है और इधर भी प्लस है, तो क्या दोनों diode आपके ऑन हो जाएँगे? मतलब ये इसका पी है, ये पी पर पॉजिटिव आ गया और ये नेगेटिव जो है पी एन diode, ये नेगेटिव है वो आपको ग्राउंड पर जा रहा है, ठीक है। तो उस हिसाब से तो दोनों ऑन हो जाने चाहिए, ठीक है ना, दोनों ऑन हो जाने चाहिए, ठीक है, दोनों ऑन हो गए। तो जब दोनों ऑन हो जाएँगे तो जर्मेनियम का जो diode है, ठीक है ना, इसे आप रिप्रेजेंट करेंगे किससे, इसे आप रिप्रेजेंट करेंगे 0.3 वोल्ट की एक बैटरी से, ठीक है। और सिलिकॉन का diode है, इसे आप रिप्रेजेंट करेंगे किससे, 0.7 वोल्ट की बैटरी से, ठीक है ना। क्या ऐसा पॉसिबल है कि दो डिफरेंट, मतलब पैरेलल में हमेशा क्या होता है, पैरेलल में वोल्टेज हमेशा एक जैसा होता है। पैरेलल में दो ब्रांचेज हैं, उसमें वोल्टेज हमेशा सेम होगा, सीरीज में करंट हमेशा सेम होता है, ठीक है ना। तो पैरेलल में वोल्टेज सेम होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर एक साइड में 0.7 वोल्ट है, एक साइड में 0.3 वोल्ट है। क्या ऐसा संभव है? नहीं है। इसका मतलब ऐसा नहीं होगा। तो फिर क्या दोनों ऑफ होंगे? नहीं, दोनों ऑफ भी नहीं होंगे, क्योंकि ऊपर देख रहे हैं आप प्लस इधर आ रहा है तो कोई तो ऑन होगा। अब क्वेश्चन ये आता है कौन सा ऑन होगा, ठीक है। तो उसमें सिंपल आप ये समझ लीजिए कि जैसे वोल्टेज यहाँ से सिंपल मान लीजिए वोल्टेज आपका बढ़ना शुरू हुआ, ठीक है ना, वोल्टेज आपका बढ़ना शुरू हुआ, हमने यहाँ पे शो किया है zero, zero point one, zero point two, zero point three. तो 0.3 जैसे ही हुआ वोल्ट, 0.3 वोल्ट जैसे ही हुआ तो कौन सा diode ऑन हो जाएगा, जर्मेनियम का, जर्मेनियम का diode ऑन हो जाएगा। तो जैसे ही ये diode ऑन होगा, ठीक है ना, जैसे ही ये diode ऑन होगा तो यहाँ पर वोल्टेज कितना बन गया, यहाँ पर वोल्टेज कितना बन गया, मतलब इस टर्मिनल पर वोल्टेज कितना बन गया, 0.3 वोल्ट, ठीक है ना। सिंपल इसने यहाँ पर इसे एक बैटरी से आप कह सकते हैं कि आपने एक बैटरी इस तरीके से यहाँ पर कनेक्ट कर दिया, 0.3 वोल्ट, ठीक है ना। अब क्या होगा, अब ये 0.3 वोल्ट है, ठीक है ना, अब ये इस diode के अक्रॉस फर्दर वोल्टेज नहीं बढ़ने देगा, बिकॉज ये तो एक बैटरी है। अब ये 0.4 नहीं हो सकता, 0.5 नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो इस diode के अक्रॉस जो वोल्टेज रहने वाला है, सिलिकॉन का जो diode है ये वाला, इसके अक्रॉस हमेशा 0.3 वोल्ट रहेगा। लेकिन सिलिकॉन का जो diode है उसे ऑन होने के लिए 0.7 वोल्ट चाहिए, जो कि कभी होगा ही नहीं, ठीक है ना, बिकॉज ये diode पहले ऑन हो गया है, तो 0.3 इसके अक्रॉस आ गया, तो ये ऑफ रहेगा। तो ये यहाँ पर कंसेप्ट था, ठीक है ना, ये ऑफ रहेगा, तो ये ऑफ हो गया तो बस अब आप इसे सॉल्व कर सकते हैं सिंपल। तो यही लॉजिक था यहाँ पर, ये ऑफ हो गया आपका, ये आपने ऑन तो यहाँ बैटरी लगा दिया, बस। उसके बाद आप चाहें तो केवीएल लगा सकते हैं सिंपल, यहाँ से आप चाहें तो केवीएल इस तरीके से पूरा ऐसे लगाते हुए लगा सकते हैं, ठीक है, ऐसे लगा सकते हैं। या फिर एक सिंपल सा तरीका दूसरा भी हो सकता है कि आपको वी नॉट निकालना है, यहाँ पर, यहाँ पर 12 वोल्ट है, ठीक है ना, 12 वोल्ट है, यहाँ से आप आगे चले तो ये प्लस से आप इससे प्लस कर रहे हैं तो ये अपोज करेगा, तो 12 में से 0.3 घट जाएगा, तो यहाँ पर घटते हुए वोल्टेज यहाँ पर कितना आ गया 11.7। तो ये तो एक देसी तरीका हो गया, ठीक है ना। बट आपको एक्चुअल में केवीएल लगा के निकालना है तो भी आप लगा सकते हैं, ठीक है ना। केवीएल लगा के आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इस आई की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो केवीएल कैसे लगाओगे, यहाँ पर आपने ये बैटरी इस तरीके से कनेक्टेड है आपका, ये 12 वोल्ट का बैटरी है तो ये माइनस प्लस, ठीक है। तो केवीएल आपका इधर से शुरू होगा, केवीएल यहाँ से शुरू होगा तो माइनस ट्वेल्व वोल्ट लिखेंगे आप, ठीक है ना। माइनस ट्वेल्व इधर से आ गया, फिर plus three plus zero point three, three नहीं है, जीरो पॉइंट थ्री ये हो गया। और उसके बाद फिर आप यहाँ पर आए, अब चाहें तो आप इसे पूरा का पूरा मत करंट निकालिए, यहाँ से यहाँ तक जो वोल्टेज है वो क्या है, प्लस माइनस में लिखा प्लस माइनस वी नॉट है, बस आप डायरेक्टली उसे लिख दीजिए, प्लस आपने लिख दिया V naught is equal to zero, ठीक है। हमें यहाँ करंट निकालने की जरूरत नहीं है, वी नॉट. तो बस अब ये क्या हो जाएगा, आप देख सकते हैं, ये दोनों सॉल्व करेंगे तो eleven minus eleven point seven, तो V naught is equal to क्या आ जाएगा, जब इसे करेंगे आप इधर 11.7, ठीक है। तो ये हो गया सॉल्व। तो समझ में आया? तो आई होप इसने, आई होप आपने इसे एंजॉय किया होगा, ठीक है ना। तो इस टाइप के प्रॉब्लम्स आप आसानी से बना सकते हैं। जितने ज्यादा प्रॉब्लम्स आप करेंगे आपको और ज्यादा समझ में आएगा, आपकी अंडरस्टैंडिंग है उतनी ज्यादा डेवलप होगी, ठीक है। तो अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और शेयर करें। Thank you.